वो संत जिन्होंने पूरे देश भर में घूम घूम करके सनातन संस्कृति का प्रचार किया, पूरे देश में, पूरे विश्व में भारतीय संस्कृति का गौरव बढ़ाया, ऐसे संत को सम्मान तो नहीं मिला। मदर टेरेसा जो धर्मांतरण करती है उसको तो यहाँ संत का दर्जा देकर के उसको जो है सम्मानित किया जाता है। ये पोक्सो एक्ट की धारा में संशोधन हुआ है, इसका किस तरीके से दुरुपयोग किया जा रहा है, किसी को भी फंसाने के लिए, किसी से भी बदला लेने के लिए।
अब ये सरकार, ये भक्त कहाँ चले गए? क्यों सुख उनके जुबान क्यों कुंठित हो रहे हैं? ये सवाल उठता है कि नहीं?
हमारा सपना साकार हुआ। आठ साल पहले मैंने मोदी को कहा हम तुमको पीएम देखना चाहते हैं, भगवान ने हमारा मनोरथ पूरा कर दिया।
जो हिंदुओं को भ्रमित करके ईसाई बना देते हैं और हिंदुस्तान को टुकड़े टुकड़े करना चाहते हैं, ऐसे लोगों से मेरी नहीं पड़ती।
ऐसे बापूजी को तो जेल में रख दिया, फिर ये भारत जो है कैसे हिंदू राष्ट्र बनेगा?
कौन सी सरकार षड्यंत्र कर रही है सर?
पर सोचने वाली बात यह है कि जिन महापुरुषों से आपने आशीर्वाद लिया, आज वही संत उम्र के इस पड़ाव में और आप सत्ता पर बैठे हैं।
कहीं ना कहीं कुछ सच्चाई तो होगी तभी तो आरोप लगे हैं। शर्मा जी, मैं आपसे जानना चाहूँगा, सनातन की सरकार है, हिंदुत्व की सरकार है, और जो प्रधानमंत्री मौजूदा हैं नरेंद्र मोदी जी, वो तो आसाराम बापू के बहुत बड़े भक्त और अनुयायी माने जाते थे, आखिर ऐसा क्यों?
देखो, ये आपने सही बात कही है। इस देश का कोई भी, किसी भी पार्टी का ऐसा कोई बड़े से बड़ा जो है नेता है, चाहे मुख्यमंत्री पे पद पे है, चाहे सांसद के पद पे, विधायक के पद पे, केंद्रीय मंत्री हो कि राज्य मंत्री हो, किसी भी पद पर किसी भी पार्टी के कोई भी नेता हो, सभी ने लाभ लिया है बापूजी का और अभी भी ले रहे हैं। और हमारे बापूजी ने सभी को जो है हमेशा जिन्होंने भी अच्छा कार्य किया उसको जो है आगे बढ़ाया है। माननीय नरेंद्र मोदी जी, उनको भी बापूजी ने कितनी बार आशीर्वाद दिया है और आशीर्वाद देकर के कितनी बार उनको बापूजी मुख्यमंत्री पद पे वो जो थे, जब बापूजी के आश्रम में आते थे, उसके बाद वो जब मुख्यमंत्री तीसरी बार बने तब भी बापूजी ने उनको आशीर्वाद दिया था कि आप जो है, हम आपको जो है ऑन रिकॉर्ड है, आप जो मैं बोल रहा हूँ वीडियो सबको दिया।
आशीर्वाद उन्होंने सबको दिया, लेकिन जब उन पे पड़ी, जब उन पे कोई व्यवधान खड़ा किया, तब ये सरकार, ये भक्त कहाँ चले गए? क्यों सुख उनके जुबान क्यों कुंठित हो रहे हैं? ये सवाल उठता है कि नहीं?
ये बिल्कुल उठ रहा है, हर एक सनातनी के अंदर उठ रहा है। पूरे भारत देश, पूरे विश्व में जो भी हिंदुत्ववादी लोग हैं, जो सनातनी हैं, सभी का जो है हृदय पीड़ित है, दुखित है, क्योंकि अभी तो सरकार अपनी है, सनातन की है, तो कम से कम ऐसी सनातन की सरकार होते हुए, हिंदुत्ववादी सरकार होते हुए भी वो संत जिन्होंने पूरे देश भर में घूम घूम करके सनातन संस्कृति का प्रचार किया, पूरे देश में, पूरे विश्व में भारतीय संस्कृति का गौरव बढ़ाया, ऐसे संत को सम्मान तो नहीं मिला। विदेश की कोई एक महिला आ जाती है इस देश में जो धर्मांतरण करती है, बापूजी तो धर्मांतरण को रोकते थे। बापूजी जो है उनकी उच्छृंखलता भरे जो पर्व और उत्सव मनाने शुरू कर दिए थे, वैलेंटाइन डे, उस कुप्रथा को भी बापूजी जो बंद कराने वाले कि बापूजी ने कहा मातृदेवो भव पितृदेवो, मातृ पितृ पूजन दिवस मनाइए। तो ऐसे वो मदर टेरेसा जो धर्मांतरण करती है उसको तो यहाँ संत का दर्जा देकर के उसको जो है सम्मानित किया जाता है।
और वो हमारे भारत के संत जिन्होंने पूरा जीवन ही भारतीय संस्कृति के लिए लगा दिया, साढ़े चार सौ ashram, चौदह सौ समितियाँ, सत्रह हज़ार बाल संस्कार केंद्र और अभी सैकड़ों गुरुकुल और सैकड़ों गौशालाएं आज भी पूरे राष्ट्र देश हित के कार्यों में लगी हुई है। लेकिन ऐसे संत को 11 वर्ष से, जबकि एक लड़की ने सिर्फ आरोप लगाया, आरोप जो लगाया वो आरोप सिद्ध भी नहीं हुआ है, लेकिन जानबूझ के ऐसा पोक्सो एक्ट, जिस पोक्सो एक्ट के अब ये भी सोचने वाली बात है, आप सर्वे कीजिए, जब से ये पोक्सो एक्ट की धारा में संशोधन हुआ है, इसका किस तरीके से दुरुपयोग किया जा रहा है, किसी को भी फंसाने के लिए, किसी से भी बदला लेने के लिए, किसी को किसी के खिलाफ खड़ा कर दिया जाता है। इस ये नहीं देखा जाता किसी को भी अपना दुश्मनी निकालने के लिए, अपना वैमनस्य निकाल बेमनस्य निकालने के लिए किस तरीके से हथियार की तरह इसका उपयोग किया जा रहा है।
नहीं, आपकी आपको रोकूंगा रोकूंगा रामा भाई जी। आप कह रहे हैं किसी को फंसाने के लिए, किसी को उकसाने के लिए तमाम इस तरह आरोप लगाए जाते हैं, कहीं ना कहीं कुछ सच्चाई तो होगी तभी तो आरोप लगे हैं। आखिर वजह क्या? आप कहते हैं, आप लगातार सोशल मीडिया पे आप ये कह रहे हैं कि षड्यंत्र किया जा रहा है, सरकार षड्यंत्र कर रही है। कौन सी सरकार षड्यंत्र कर रही है सर?
देखो, सही बात है, आप कह रहे हैं कि भाई आरोप नहीं लगा रहे हैं, हम दिखा रहे हैं कि अभी जो जो भी चीज़ें हुई है वो कहीं ना कहीं इसी तरीके से हुई है कि बापूजी के जो देवी कार्य है, बापूजी के जो sewakarya है, वो कहीं ना कहीं उनके आड़े आड़े जैसे बापूजी धर्मांतरण को रोकते हैं।
लेकिन जो हिंदुओं को भ्रमित करके ईसाई बना देते हैं और हिंदुस्तान को टुकड़े टुकड़े करना चाहते हैं, ऐसे लोगों से मेरी नहीं पड़ती। हमारे देश में बेचारे आदिवासियों को समझा बुझा के वो हिंदू धर्म की वो कमियां कमियां है नहीं, लेकिन कमियां बताएंगे और ईसाई धर्म की महिमा सुना देंगे और उनको धर्मांतरित कर देते हैं। फिर घर में पांच पांच व्यक्ति होते, एक ईसाई बन गया। अब बाप मर गया तो वो ईसाई बना छोरा बोलता है मैं तो उसको दफनाऊंगा। दूसरा बोलता है नहीं हमारे पिताजी मैं इनको अग्नि संस्कार, घर में झगड़े हो जाते। गांधी जी बोलते हैं कि धर्मांतरित लोग हमारे समाज को तोड़ देते हैं। एक व्यक्ति बड़ा अच्छा सज्जन था, ईसाइयों के संग में वो ईसाई बन गया, फिर वो शराब खाने भी, शराब पीने लग गया और गोमांस भी खाने लग गया। ये कैसा तुम्हारा धर्म? गांधी जी बोलते।
तो जो इस देश के अंदर धर्मांतरण करने वाली जो एजेंसियां हैं या संस्थाएं हैं, उनके आड़े तो बापूजी आ ही रहे थे ना कि बापूजी विरोध करते कि भाई धर्म परिवर्तन कितना, भजन करो, भोजन करो, दक्षिणा पाओ। ये पूरे देश भर में आज भी उन दूर सुदूर आदिवासी जंगलों में जाकर आज भी देख सकते हैं, बापूजी के ashram बने हुए हैं जहाँ पर आज भी उनको भंडारा रोज भोजन बनता है, उनके लिए रोज उनको दक्षिणा दी जाती है। इसलिए सिर्फ अभी कोटगढ़ आप उड़ीसा इसमें चले जाइए, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ के बॉर्डर पर, वहाँ पर कम से कम एक हज़ार बच्चे जो है वो पढ़ रहे हैं। वो अगर उनको छोड़ दिया जाए तो तुरंत ईसाई धर्म को स्वीकार कर लेंगे। बापूजी के जाने के बाद देश में कितना धर्मांतरण बड़ी तेजी से बढ़ रहा है। तो बापूजी तो खड़े थे ना धर्मांतरण के खिलाफ।
नहीं, सरकार के जो मौजूदा सरकार में जो नेता है वो साफ हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं। सनातन के जो मानने वाले संत हैं वो भी हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं। तो आप कह रहे हैं कि अगर हिंदू राष्ट्र की मांग की जा रही है, लेकिन एक हिंदू राष्ट्र में एक महान संत, आध्यात्मिक जो संत माना जाता है, उसके साथ अन्याय क्यों हो रहा है?
हिंदू हिंदू सही बात आप बोल रहे हैं, बहुत अच्छा आपने सवाल किया। हिंदू राष्ट्र कौन बनाता है? राष्ट्र की जो है धरोहर होती है संत। कहते संत ना होते इस जगत में तो जल मरता संसार। वास्तविक जीवन में जो है उत्थान होता है, विकास होता है, वो संत के आने से ही होता है। और भगवान श्री कृष्ण स्वयं कहते उदो मोय संत सदा अति प्यारे, मैं संतन के पीछे जाऊं जहां जहां संत सिधारे। ऐसे संतों का सम्मान करने वाले भगवान श्री कृष्ण की जन्मभूमि ये भारत है। और ऐसे भारत भूमि में जो भगवान भी संतों का सम्मान करते हैं, आज हिंदू राष्ट्र कैसे बनेगा? हिंदू राष्ट्र हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए हम बोलते तो हैं, हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए मुहिम किसने छोड़ी? विश्व गुरुपद पे भारत रहेगा, प्यारे बापू की बोली यही है, साधकों का है संकल्प, कायरों की ये बोली नहीं है। ये भारत को विश्व गुरु बनाने का नारा किसने दिया? ये भारत को पूरे विश्व तक पूरा महान बनाने का संकल्प किसने उठाया? विश्व वंदनीय संत श्री आसाराम जी बापू जी ने पहले भी कहते आए कि भारत को विश्व गुरु बनाना है। पर राष्ट्र जो है वो तभी हिंदू राष्ट्र बन सकता है जब सनातन संस्कृति के जो प्रहरी हैं, संत हैं, वो संत अगर समाज के बीच में होंगे। अब संत को तो जेल में डाल रहे हैं और बाहर क्या हो रहा है, छोटे छोटे बच्चे जो है फिल्म के और मोबाइल एडिक्शन हो रहा है, उनको नशे की गर्त में जा रहे हैं। सरकार व्यसन मुक्ति अभियान चला रही है, लेकिन फिर भी व्यसन मुक्त भारत तो नहीं हुआ पाए ना। लेकिन जो बापूजी जिनके सत्संग में जाकर के अगर छोटा बच्चा भी चला जाता है, वो भी भगवान की भक्ति के मार्ग पे चल जाता है। युवा चला जाता है, वो भी युवा सेवा संघ से जुड़ के अपने जीवन को परिवर्तित करता है। युवा युवा धन सुरक्षा पढ़ करके नारी तू नारायणी का नारा बा, बापूजी ने दिया। नारी कोई भोग्या नहीं है, वो नारी के अंदर नारायणी है और नर के अंदर नारायण का वास है। ऐसे नर नारायण का जो दर्शन कराने वाले जो है बापूजी हैं, ऐसे बापूजी को तो जेल में रख दिया। फिर ये भारत जो है कैसे हिंदू राष्ट्र बनेगा?
एक वाक्य मुझे भी याद आ रहा है कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब मुख्यमंत्री गुजरात के हुआ करते थे, उस समय भी आश्रम में जाते थे और बापू जी से आशीर्वाद लिए हैं, कई बार माला वाला पहनाए वहाँ पे आशीर्वाद लेते हुए।
जी जी।
लेकिन एक बात ये भी आती है कि प्रधानमंत्री बनने से पहले आसाराम बापू ने कुछ कहा था उनको, कोई आशीर्वाद दिया था कि कहाँ पहुँचोगे, कुछ जिम्मेवारियों की बात थी। तो जो जिम्मेवारी मिली, जिम्मेवारी तो मिल गई, लेकिन जिन्होंने जिम्मेवारी देने की बात कही उनके साथ आखिर अन्याय क्यों?
देखो, मैं एक भजन की लाइन है बिल्कुल थी।
ये बात थी या नहीं?
मैं ये बोलता हूँ, भजन गाता हूँ एक में, उसमें लिखता है, बोलते हैं कि धन पाकर फूल गया प्यारे, पद पाकर भूल गया प्यारे, ईश्वर को भूल गया प्यारे।
जिस बापूजी ने तीन तीन बार वहाँ पर मुख्यमंत्री आप बने गुजरात में, तो आपको हमेशा बापूजी का आशीर्वाद मिला। आपने स्वयं अपने मुखारबिंदों से कहा, हम नहीं कह रहे हैं, ऑन रिकॉर्ड वीडियो है, आप बापूजी के श्री चरणों में आते हैं, उनका आशीर्वाद लेते हैं। आपने आप खुद अपने श्रीमुख से आप कहते हैं कि मैंने बापूजी को हरियाणा में सुना, मैंने बापूजी को उत्तर प्रदेश में सुना, मैंने बापूजी को राजस्थान में सुना, मैंने बापूजी को पंजाब में सुना, दुनिया मुझे जानती नहीं थी, ऐसे समय में मैं जाकर के बापूजी का सत्संग सुनता था।
मेरा अवसर सौभाग्य रहा है कि जीवन में जब कोई नहीं जानता था, उस समय से बापू के आशीर्वाद मुझे मिलते रहे हैं, स्नेह मिलता रहा है, आज भी उतना ही स्नेह मिल रहा है। और नर्मदा की, गुजरात की आकांक्षा के लिए बापू ने इन लाखों लोग, हजारों लोगों से जो संकल्प करवाया है, वो संकल्प गुजरात की आशा आकांक्षा की पूर्ति के लिए एक नई ताकत बनेगा, नया सामर्थ्य देगा। અને અહીં જ નહીં, મેં તો પૂજ્ય બાપુને હરિયાણામાં ખૂણામાં બેસીને સાંભળ્યા છે, પંજાબમાં સાંભળ્યા છે, રાજસ્થાનમાં સાંભળ્યા છે, ઉત્તર પ્રદેશના ગલિયારાઓમાં સાંભળ્યા છે. સમગ્ર રાષ્ટ્રમાં એક નવી ચેતના જાગી છે. સામૂહિક સત્સંગ એનો એક નવો પ્રવાહ શરૂ થયો છે. મને લાગે છે કે એકવીસમી સદીમાં ભારતને જે જવાબદારી નિભાવવાની છે, જે ભૂમિકા નિભાવવાની છે, એની પીઠિકા તૈયાર કરવાનું કામ ફરી એકવાર પૂજ્ય આશારામ બાપુ જેવા અનેક ઋષિઓ મનીષીઓ કરી રહ્યા છે.
तो बापूजी ने तो उनको नाम ही मोदी मल्ल नाम दिया था। मल मतलब होता है मजबूत। माने बापूजी एक हमेशा अपने सत्संग में कहते थे कि हम इनको कोई बड़ा उत्तरदायित्व तो देना चाहते हैं, हम बड़ी जिम्मेदारी देना चाहते हैं, इनके कंधों पर थोड़ा बोझ रखना चाहते हैं।
मल्ल नाम दिया मैंने इनको, मोदी मल्ल का है, मल्ल मतलब मजबूत, मजबूत हो तो मजबूत हो मतलब कुछ न कुछ बोझा रखने का इरादा है।
तो बापूजी का तो हमेशा संकल्प रहा था कि तुम खूब आगे बढ़ो, भारत देश में प्रधानमंत्री बनो, और ये आशीर्वाद दिया बापूजी ने। दुनिया जानती है आज वो प्रधानमंत्री हैं।
हमारा सपना साकार हुआ। आठ साल पहले मैंने मोदी को कहा हम तुमको पीएम देखना चाहते हैं, भगवान ने हमारा मनोरथ पूरा कर दिया।
पर सोचने वाली बात यह है कि जिन महापुरुषों से आपने आशीर्वाद लिया, आज वही संत उम्र के इस पड़ाव में और आप सत्ता पर बैठे हैं, तो आपसे गुजारिश है, हमारी प्रार्थना है कि हमारी इन सब करोड़ों करोड़ों भक्तों की दुआएं आपको लगेगी, आप इनका सबका आशीष आपको मिलेगा। कृपया बापूजी को मोहलत दीजिए। बापूजी के देवी कार्यों से, बापूजी के सेवा कार्यों से आप अनभिज्ञ नहीं हैं। जितना आप बापूजी को जानते हैं, पहचानते हैं, नज़दीक से आप गए हैं, दुनिया नहीं जानती जितना आप जानते हैं। तो ऐसे बापूजी के लिए आप सोचिए। आपसे यही करबद्ध प्रार्थना है हमारी।